हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shweta. Welcome to my channel cooking baking. इस Dome shape cake को बनाने के लिए मैंने जो ट्रिक अपनाया है, जिसके कारण मुझसे ये आसानी से बन जाता है, वो ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और पूरा वीडियो देखिए। मैंने हाफ़ के जी केक के लिए यहाँ पे पाँच इंच के केक टिन का यूज़ किया है और पाँच इंच के केक टिन में मैंने ये बेक कर लिया है एक वनीला स्पंज। पाँच इंच के केक टिन में मैंने बेक किया है, इसलिए थोड़ा सा इसका हाइट अच्छा आया है। ऊपरी लेयर को मैं इस तरीके से हटा दूँगी और तीन लेयर में इसे कट कर लूँगी। कट करने के बाद मैं सबसे पहले अब क्रीम बना लेती हूँ, उसके बाद मैं आइसिंग करूँगी, फिर आपको ट्रिक्स बताऊँगी कि कैसे आप इसे डोम शेप आसानी से ला सकते हैं। यहाँ पे मैं एक कप क्रीम का यूज़ कर रही हूँ। इस केक में क्रीम थोड़ा ज़्यादा यूज़ होता है। अगर कोई कस्टमर आपको बोलता है कि कम क्रीम में केक चाहिए और ये डिज़ाइन देता है तो आप बिल्कुल उससे ये डिज़ाइन ना एक्सेप्ट करें, क्योंकि इस केक में क्रीम ज़्यादा लगेगा ही। आज मैं आपको दिखाऊंगी कि इसे कैसे परफेक्ट बनाते हैं। तो चलिए, हमारा क्रीम तैयार हो चुका है और ये pineapple cake ही है, इसलिए मैं इसमें पाइनएप्पल अरोमा डाल रही हूँ ताकि मैं इसकी लेयरिंग कर सकूँ इस क्रीम से। ये एक फैंसी केक भी है, आप इसे फैंसी केक भी बोल सकते हैं। सबसे पहले मैंने पहले लेयर को पानी से ही सोक कर लिया है और उसके ऊपर अरोमा डाला हुआ क्रीम मैं लगा दूंगी। और आज मैं कोई ख़ास ज़्यादा यूज़ नहीं कर रही हूँ चीज़ों का, इसलिए मैं सिर्फ क्रश से ही केक बनाऊंगी। सिर्फ क्रश और अरोमा का ही फ्लेवर इसमें रहेगा। मैं कोई पाइनएप्पल अभी इसमें यूज़ नहीं कर रही हूँ। सेकेंड लेयर भी डाल दिया है और उसके ऊपर भी मैं पानी डाल रही हूँ इस तरीके से। क्रीम को फैला दूंगी इसके ऊपर। उसके बाद मैं इसके ऊपर मालाज का क्रश यूज कर रही हूँ, क्रश लगा दूंगी। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर subscribe करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। डोम शेप में लाने के लिए मुझे इसे कैंची से इस तरीके से कट करना है। डोम शेप में लाने के लिए मैंने इसे इस तरीके से कैंची से काट लिया है और अब मैं इसका क्रम कोट करके फ्रिज में आधे घंटे के लिए छोड़ दूंगी।
ये केक बनाना बहुत ही आसान है। मैं आपके साथ एक ऐसी छोटी सी चीज़ शेयर करूँगी जो कि पाँच रुपये में एक किताब की दुकान में मिल जाएगा आपको और उसके कारण आपको इस केक को बनाना बहुत ही आसान हो जाएगा और बहुत ही आसानी से मार्केट जैसा, प्रोफेशनल जैसा आपसे ये केक बन जाएगा। दो चम्मच मैंने न्यूट्रल जेल लिया है और उसमें थोड़ी सी कुछ बूंदे कलर की डाली है, वाटर कलर की, और दो तीन बूंद मैंने इसमें पाइनएप्पल अरोमा डाला है ताकि इसमें फ्लेवर भी आ जाए। मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि ज़्यादा पानी इसमें नहीं चाहिए, नहीं तो जेल अगर हम केक के ऊपर लगाएँगे और वो नीचे टपकने लगेगा तो हमें उस टाइप का कंसिस्टेंसी नहीं चाहिए। इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल रही हूँ और आप देख सकते हैं मेरा ये येलो जेल तैयार हो चुका है। अब मैं रेड जेल बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने एक चम्मच न्यूट्रल जेल ले लिया और वाटर कलर मैंने रेड ले लिया है। अब मैं थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करूँगी ताकि ये भी परफेक्ट बन जाए। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करें, नहीं तो ये पतला हो जाएगा तो परफेक्ट नहीं होगा। नीचे से भी मैं थोड़ा सा कट कर ले रही हूँ, ये अभी मैंने इसे फ्रिज से निकाला है और नीचे से भी गोलाई देना है, शेप देना है गोल, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा नीचे से भी इस तरीके से कैंची से कट कर लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर या पार्चमेंट पेपर है तो आप इस तरीके से इसे दबाकर और गोलाई एकदम से दे दें। अच्छा शेप तभी आएगा जब आप इस तरीके से इस प्रोसेस को करेंगे। पहली बात तो कि कैंची से ऊपर नीचे काटना है। दूसरी बात ये है टिप्स कि आपको इस तरीके से हाथों से हल्का हल्का दबाकर इसे गोल शेप में लाना होगा। बटर पेपर हो या पार्चमेंट पेपर हो, कोई भी पेपर चलेगा। और ये है वो चीज़ जो कि मार्केट में किताब की दुकान में पाँच रुपये में आपको आसानी से मिल जाएगा। ये पाँच रुपये का ओ एच पी सीट बहुत ही काम का है। मैंने इसे छोटे टुकड़े में काट लिया है इस तरीके से। अगर आप बिगनर हैं तो ये भी टिप्स आपके लिए है कि आपको इस की आइसिंग इसी तरीके से पाइपिंग बैग में क्रीम लेकर और करनी है, क्योंकि पाइपिंग बैग में क्रीम लेकर और आप जब इसकी आइसिंग करेंगे, किनारे सारे तरफ क्रीम लगाएंगे तो वो क्रीम बराबर होगी और आपको डेकोरेट करने में, इसे शेप देने में आसानी हो जाएगी। एक बराबर क्रीम होना इसमें बहुत ही ज़रूरी है। आप देख सकते हैं एक ही बराबर क्रीम चारों तरफ लग रहा है और इसको अगर हम जब शेप देंगे तो इसका शेप बहुत ही अच्छा आएगा और क्रीम कहीं ज़्यादा कहीं कम नहीं होगा। सिर्फ ये बात आपको ध्यान में रखना है कि इसमें डायरेक्ट क्रीम ना लगाकर आप पाइपिंग बैग का यूज कर लें।
पैलेट नाइफ को इस तरीके से घुमाते हुए इसे शेप दें। उसके बाद इस ओ एच पी सीट से आप इस तरीके से हल्के हाथों से घुमाते हुए इसको आप शेप दें। यहाँ पे भी आप एक टिप्स को ध्यान में रखें कि एक साइड में आप गर्म पानी रखें और ओ एच पी सीट को बीच-बीच में उसे में डिप करें और उसके बाद केक को स्मूथ करें। ओ एच पी सीट से पानी जो एक्स्ट्रा होगा उसे आप झाड़ कर निकाल दें और उसके बाद आप ओ एच पी सीट को इस पे यूज़ करेंगे इस तरीके से, तो आपका केक बहुत ही स्मूथ बनेगा और फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी। मैं भी इसको पानी में डिप करने के बाद इस पे यूज़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं उस पे पानी भी लगा है। पानी एक्स्ट्रा जो होगा उसे झाड़ देना है और उसके बाद इसे यूज़ करना है। और देख सकते हैं कि फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आई है। मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं की है। इस येलो जेल को मैंने पाइपिंग बैग में डाल दिया है और याद रखें कि हमें टर्न टेबल को घुमाना है, हाथ को नहीं घुमाना है। हाथ को एक ही जगह पे रखें और टर्न टेबल को घुमाते हुए इस तरीके से आपको इस पे जेल डालना है। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से जेल डाल रही हूँ इस पे, और आगे आप भी इसी तरीके से जेल डालेंगे तभी आपका जेल इधर-उधर नहीं गिरेगा और इस पे बराबर लगेगा। और जेल अगर जिस तरीके से मैंने इसकी कंसिस्टेंसी रखी है उसी तरीके से आपको रखनी है, नहीं तो वो नीचे टपकने लगेगा। उसी ओ एच पी सीट को फिर से मैंने हल्का गर्म पानी में डिप कर लिया है और पानी एक्स्ट्रा निकाल कर और उसी ओ एच पी सीट से मैं इसे स्मूथ कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं बिना कोई एक्स्ट्रा टूल्स के हमारा केक कितना परफेक्ट बन रहा है और बहुत ही आसान है दोस्तों बनाना। देखने में लगता है कि पता नहीं हमसे बनेगा या नहीं बनेगा, लेकिन ये बनाना बहुत ही आसान है। रेड जेल को भी मैंने पाइपिंग बैग में डाल दिया है और इसके साथ भी वही करना है, हाथ को एक ही जगह पे रखना है और टर्न टेबल को धीरे-धीरे इस तरीके से घुमाते रहना है। और आप देख सकते हैं कि ये घूमते हुए इसमें शेप आ रहा है। आप लाइनिंग को चाहे तो नज़दीक भी कर सकते हैं। जो लोग वीडियो देखते तो हैं लेकिन चैनल को subscribe नहीं करते, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरी नई वीडियो आप लोग तक जल्दी जल्दी पहुंचे। अब मैं टूथपिक की सहायता से इस पे डिज़ाइन बनाऊंगी। टूथपिक को एक जगह रखने के बाद टर्न टेबल को हल्का मूव करना है और टूथपिक को ऊपर की तरफ ले जाना है। और बीच-बीच में मैं टूथपिक को पोंछ भी ले रही हूँ।
केक बनाते समय आप एक गीला कपड़ा अपने साइड में ही रखें, बहुत ही काम करता है वो। टर्न टेबल को घुमाते हुए टूथपिक को नीचे से मैं ऊपर की तरफ़ ला रही हूँ और आप देख सकते हैं डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से परफेक्ट बन रहा है और आप भी ये डिज़ाइन बहुत ही आसानी से बना सकते हैं दोस्तों। इसलिए आप इस चीज़ को ध्यान में रखें कि कोई भी काम मुश्किल नहीं होता, आप इसे आराम से घर पे बना सकते हैं। मुझे गैप बीच में ज़्यादा लग रहा था, इसलिए मैंने एक एक लाइन और बीच में खींच दिए और उससे भी ज़्यादा सुंदर लगने लगा है। और इस तरीके का जब आप केक बनाएँगे तो कोई यकीन नहीं करेगा कि आपने इसे घर में बनाया है। है ना आसान बनाना, आप भी इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। अब मैं विल्टन के 21 नंबर नोज़ल से इसका बॉर्डर बनाऊँगी। बॉर्डर बनाने के लिए भी पहले प्रेस करना है आपको और प्रेस करने के बाद धीरे से खींचते हुए आगे की तरफ़ बढ़ जाना है, प्रेस करना है और धीरे से खींचते हुए पाइपिंग बैग को आगे की तरफ़ बढ़ जाना है। बॉर्डर बन चुका है और आप देख सकते हैं इस तरीके के नोज़ल से मैं अब फ्लावर बनाने वाली हूँ इसके ऊपर। पहले बेस बना लेंगे मोटा सा। बेस के सेंटर में मैं पिंक कलर डाल दूँगी ताकि देखने में ये और खूबसूरत लगे फ्लावर। पिंक कलर डाल दिया है। अब इस तरीके से इस नोज़ल से मैं फ्लावर बनाऊँगी। पहले इसे सटा सटा कर जैसा कि बंद कली हो उस तरीके से हमें शेप देना है। उसके बाद इस तरीके से बनाएँगे जैसे पंखुड़ियाँ खुल रही हों। तो इस तरीके का शेप देने से बहुत ही खूबसूरत फ्लावर बनेगा। और आप देख सकते हैं मैंने ये फ्लावर बना लिया है और इस पर मैं येलो कलर की डस्टिंग कर दूँगी। येलो कलर के स्प्रे करने के बाद आप देख सकते हैं फ्लावर कितना खूबसूरत लगा है। अब मैं ग्रीन कलर से इसकी पत्तियाँ भी बना लूँगी। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये टिप्स और ट्रिक वाली वीडियो कैसी लगी और ये केक आपको कैसा लग रहा है। तो आप भी मेरी टिप्स और ट्रिक के साथ इस केक को बनाएँ और फैमिली के साथ एंजॉय करें।